तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं, आज Indian Government ने 43 चाइनीज़ ऐप को India में पूरी तरह से बैन कर दिया गया है। इससे पहले टिकटॉक के मिला के 59 चाइनीज़ ऐप को बैन किया गया था 2 जुलाई 2020 में, एंड उसके बाद पबजी, पबजी के साथ 118 चाइनीज़ ऐप को बैन किया गया था 4 सितंबर 2020 में, और आज के दिन में 43 चाइनीज़ ऐप को वापस बंद कर दिया गया Indian Government ने। उनका सबका कहना यही है, उन सब ऐप्स के बारे में का कहना यही है कि जो चाइनीज़ की ऐप है ये डेटा को कलेक्ट करके और डेटा को लीक करती थी, या बोल सकते हैं इन्फॉर्मेशन को लीक करती थी। उन्होंने इस पर यह पाया गया, इसलिए उसको पूरी तरह से इलीगल कर दिया, बोल सकती है इसको यूज़ करना अब पूरी तरह से बैन हो चुका है India के अंदर। अगर आप इनमें से कोई सी भी ऐप अगर आप यूज़ कर रहे हैं अभी तक तो आप इसको अनइंस्टॉल कर दीजिए तुरंत ही। और आगे मैं आपको पूरी लिस्ट बता दूंगा कि कौन-कौन से ऐप जो करेंटली बंद किए गए हैं और जो इस बार बंद किए गए हैं 43 चाइनीज़ ऐप, जिसमें कोई ज़्यादा पॉपुलर ऐप्स नहीं है, फिर भी कुछ ऐसे पॉपुलर ऐप हैं like snack video, Alibaba, AliExpress, और सबसे ज़्यादा पॉपुलर इनमें से Snack Video है। इसके अंदर दोस्तों होता क्या था, फ़नी वीडियोस बनाते थे, लाइक टिकटॉक की तरह ये फ़नी वीडियोस के लिए काम आता था और नॉर्मल वीडियो भी आप इसमें बना सकते थे। उसके बाद अलीबाबा, अली एक्सप्रेस जो कि शॉपिंग के से, और बहुत सारी ऐप्स हैं लाइक डेटिंग्स के बहुत सारे ऐप्स हैं चाइनीज़ के, जिसको India में पूरी तरह से बैन कर दिया गया अब यूज़ करना। आगे मैं पूरी लिस्ट आपको बता दूंगा, इनमें से अगर आप कोई ऐप चला रहे हो तो प्लीज़ उसको अनइंस्टॉल कर दीजिए। आगे तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में।
दोस्तों ये मैंने कंप्लीट लिस्ट लगा दी है, आप इसको पॉज करके आप देख लीजिएगा। इनमें से कोई सी भी ऐप अगर आपके पास इंस्टॉल है तो प्लीज़ उसको अभी आप डिलीट कर दीजिए, क्योंकि इसमें कोई सिक्योरिटी आपको अब नहीं मिलने वाली है, तो आप इसको प्लीज़ डिलीट कर दीजिए। तो ये 43 ऐप्स की पूरी लिस्ट है, आप इसको पॉज करके ईजिली देख सकते हैं। तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो please like share and comment जरूर करें, और अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है, Subscribe करना ना भूलें, और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।